दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अमेज़न के थ्रू से कोई भी प्रोडक्ट आप ईएमआई पर कैसे ले सकते हैं। जैसे मोबाइल हो, लैपटॉप हो, कोई भी प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। तो कैसे ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट आप ले सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको लाइव प्रोसेस हम बताने वाले हैं। बिल्कुल इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर आपको जो भी स्टेप हम बताने वाले हैं बिल्कुल आप ध्यान से देखिएगा। अगर आप कहीं पर भी मिस्टेक करेंगे फिर आप ईएमआई पर नहीं ले पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर यह भी आपको दिखाने वाले हैं कि अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो डेबिट कार्ड है, एटीएम कार्ड है या फिर इसके अलावा बजाज कार्ड है, तो जो भी कार्ड आपके पास मौजूद है उसी कार्ड के थ्रू से आप ईएमआई पर ले सकते हैं। तो बस इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू
तो अमेज़न के थ्रू से कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर लेने के लिए सबसे पहले अमेज़न एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे कि हमने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। हालांकि हमने पहले से लॉगिन किया हुआ है। अगर आप पहले से लॉगिन नहीं किए हुए रहेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेकंड में, आप देख सकते हैं, इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो जैसे कि पहले से ही हमने यहाँ पर लॉगिन किया हुआ है, अगर आप लॉगिन किए हुए नहीं रहेंगे तो यहाँ पर लॉगिन का आइकन मिल जाएगा, इस पर आप डायरेक्ट क्लिक करके लॉगिन हो जाना है।
दोस्तों आप इस तरीके से लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ से कोई भी प्रोडक्ट आप ईएमआई पर ले सकते हैं। जैसे कि हमें यहाँ पर एक लैपटॉप बाई करना है ईएमआई पर, तो जो भी आप ईएमआई पर प्रोडक्ट लेना चाहते हैं उसको सबसे पहले यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा। जो भी है, मोबाइल है, लैपटॉप है, जो भी आप लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर सर्च के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप सर्च कर लीजिएगा। सर्च पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपका प्रोडक्ट आ जाएगा। तो जो भी प्रोडक्ट आप ईएमआई पर लेना चाहते हैं उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि हमें ये लैपटॉप परचेज करना है तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने ये प्रोडक्ट शो हो जाएगा। तो इसमें आप देख लीजिएगा क्या क्या फीचर दिया गया है, यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा। तो आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पर आपका प्राइस दिखाया जाएगा कितना प्राइस है। तो ईएमआई पर कैसे आप ले सकते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। अगर आप कहीं पर भी मिस्टेक करेंगे तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। तो जो भी प्रोडक्ट आपको बाय करना है इस तरीके से आप सर्च कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करते हुए आना, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ए टू कार्ड और बाय नाउ का ऑप्शन। आपको बाय नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका एड्रेस देखने को मिल जाएगा, आपका सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा, कौन से डेट में आपका डिलीवर कर दिया जाएगा, यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। अब यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर दीजिएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों यहाँ पर पेमेंट का मेथड मिल जाता है। अगर आप पहले से कोई भी बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे तो ये भी देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या सेलेक्ट करना है, ईएमआई सेलेक्ट करना, क्योंकि यहाँ पर हम ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो आपको ईएमआई पर सेलेक्ट करना। आप भी ईएमआई पर लेना चाहते हैं तो इस तरीके से सेलेक्ट कर दीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मिल जाएगा सेलेक्ट ईएमआई ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऐड ए न्यू कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर कार्ड फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हमारा आ चुका है इंटर कार्ड डिटेल्स, इस पर हम क्लिक कर देंगे।
बाद दोस्तों फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हो सकता है कि हमारा स्क्रीन नहीं दिखता होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सिक्योरिटी पॉलिसी की वजह से यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ब्लैक हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आपको फिल करके हम बताने वाले हैं, बस यहाँ पर आपको इसी तरीके से फिल करना है। हमने इसको फ़ोटो में कैप्चर किया है, साइड में आप देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों हमने एक फ़ोटो क्लिक किया था, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो यही सारी डिटेल्स फिल करना है।
उसके बाद दोस्तों इंटर कार्ड डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड लिया जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कार्ड सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर हमने बजाज कार्ड अप्लाई किया है। अगर आपके पास भी बजाज कार्ड होता है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, या फिर इसके अलावा कोई दूसरा कार्ड होता है तो इसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपके पास भी बजाज कार्ड है तो आप बिल्कुल यहाँ पर ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों मेन फंडा आ जाता है ईएमआई का ऑप्शन। ईएमआई का मतलब ये होता है कि कोई भी प्रोडक्ट अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको फिक्स मंथ बांध दिया जाता है कि हर महीने इतना आपको पेमेंट देना है इस कार्ड के थ्रू से, यानी यहाँ पर आपको ईएमआई भरना पड़ता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ईएमआई सेलेक्ट कर लेना है कि आप कितने महीनों के लिए ईएमआई लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ईएमआई सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो हमारा लैपटॉप की जो प्राइस है वो सैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे है और यहाँ पर हमें दो तरह का ईएमआई मिला है, तीन महीने के लिए मिला है। अगर दोस्तों हम तीन महीने के लिए ईएमआई पर लेते हैं तो यहाँ पर हमें हर महीने बारह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये यहाँ पर भरना पड़ेगा। और दोस्तों इसमें इंटरेस्ट देखेंगे तो यहाँ पर नो कॉस्ट लिखा है, यानी आपको एक भी रुपया एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ेगा। जितना भी आपके प्रोडक्ट का प्राइस होता है उतना यहाँ पर लिया जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें दो तरह का ईएमआई मिला है, एक मिला है छः महीने के लिए और एक मिला है तीन महीने के लिए। छः महीना में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर हमें छः हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया भरना है। इसमें भी हमारा यही लिखा है नो कॉस्ट, यानी कि यहाँ पर हमारा कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाएगा। जो भी हमारा प्रोडक्ट का प्राइस है उतना ही हमें यहाँ पर पेमेंट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम छः महीने के लिए लेना चाहते हैं तो इस पर हम सेलेक्ट कर देंगे। सेलेक्ट करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि आपको हर महीने कितना ईएमआई भरना है, तो आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर चूज ईएमआई प्लान के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपका प्लान सेलेक्ट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बजाज कार्ड के बारे में कुछ अगर आप देखना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करके रीड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट मिल जाएगा कंटिन्यू का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते ही फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ मेन चीज़ें लिखी हुई है, क्या लिखा हुआ है। पहला यहाँ पर लिखा है कि जब आपका प्रोडक्ट डिलीवर किया जाएगा उस समय एक वन टाइम पासवर्ड सेंड किया जाएगा, यानी जो भी आप प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें आपका एक पासवर्ड सेंड किया जाएगा। आपको सबसे पहले आपके प्रोडक्ट का वीडियो बनाया जाएगा। अगर आपका प्रोडक्ट सही होता है तब आपके पास एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर तब देना है जब आपका प्रोडक्ट सब कुछ सही है, तभी आपको यहाँ पर ओटीपी देना है। यही चीज़ यहाँ पर ओटीपी के बारे में बताया गया है। साथ में यहाँ पर बताया गया है इंपॉर्टेंट ईएमआई इंफॉर्मेशन।
यानी जो भी प्रोडक्ट आप ईएमआई पर ले रहे हैं तो इस महीने के लिए आप ईएमआई पर लिए हैं, कितना आपको यहाँ पर भरना पड़ेगा, सब कुछ यहाँ पर दिखाया गया। तो एक बार अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा जो भी है वगैरह सब कुछ, और आप कितने महीनों के लिए ईएमआई पर ले रहे हैं सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। कि हम छः महीने के लिए लिया है तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना हमें हर महीने भरना है और टोटल पेमेंट यहाँ पर हमें कितना करना है, सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपका प्रोडक्ट भी देखने को मिल जाएगा कि आप कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं। इस तरीके से आपको चेक कर लेना है, सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों place your order and pay के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो भी आप कार्ड ऐड किए हैं उसमें एक ओटीपी सेंड किया जाता है, तो उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करने के बाद कंफर्म ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। ओटीपी फिल करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर लिखा है ऑर्डर प्लेस thank you, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑर्डर सक्सेसफुली हो चुका है। दोस्तों ये प्रोडक्ट हमारा कब आएगा ये भी आप देख सकते हैं, ये हमारा आठ दिसंबर का आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी हमने प्रोडक्ट बाय किया ये हमारा बिल्कुल ईएमआई पर है, हमने छः महीना के लिए ईएमआई पर लिया हुआ है। आप यहाँ से अपना ऑर्डर कैसे देख सकते हैं तो आपको प्रोफाइल मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर your order का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है हमारा ऑर्डर, इस पर हम क्लिक करते हैं। तो जैसे यहाँ पर हमने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल ऑर्डर हो चुका है। यहाँ पर हम किसके थ्रू से लिए यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर दिया है व्यू ऑर्डर डिटेल्स पर हम क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो भी प्रोडक्ट बाय किया हम किसके थ्रू से किए हैं सब कुछ यहाँ पर दिया। तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं पेमेंट मेथड में कि हमने ईएमआई पर परचेज छः महीने के लिए हमने ईएमआई पर लिया हुआ है। अब दोस्तों नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर और भी सारी चीज़ें दी गई है, जैसे कि आप देखते हैं टोटल हमें कितना पेमेंट करना है, तो इसमें हमें एक भी रुपया कॉस्टली यहाँ पर नहीं देना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी पसंद आए, अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो।